सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएँ हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। So friends, electronic corporation of India limited यानी दोस्तों ECIL, यहाँ दोस्तों आपको लगभग साढ़े तीन सौ पदों में वैकेंसी आई है इंजीनियरिंग के अभ्यर्थियों के लिए। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो चलिए दोस्तों नोटिफिकेशन में देख लेते हैं क्या आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा, एज लिमिट रहेगा, एग्जाम फ़ी रहेगा और सारा कुछ दोस्तों वीडियो में हम देखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखिएगा और आप अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए। रेलवे भर्ती, बैंकिंग और जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम की भर्ती होती है सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल के थ्रू मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट किया जाए। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, electronic corporation of India limited. और दोस्तों यहाँ जो वैकेंसी है उसके बारे में बताते हैं। तो यहाँ नंबर ऑफ पोस्ट आप देख सकते हो, जो नेम ऑफ पोस्ट है वो आपका है टेक्निकल ऑफिसर ऑन कॉन्ट्रैक्ट, यानी दोस्तों ये आपका कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब होगा। और दोस्तों यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट देख सकते हो साढ़े तीन सौ पोस्ट है। और उसके बाद शुड हैव बॉर्न, तो फ्रेंड्स ये आपका देख रहे हो यहाँ लिखा हुआ है कि आफ्टर यानी इकतीस सात उन्नीस सौ नब्बे के बाद आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, और जो आपका सैलरी रहेगी दोस्तों यहाँ देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि कंसोलिडेटेड मंथली कॉन्ट्रैक्ट पे ये आपका तेईस हजार। सो फ्रेंड्स, अभी के टाइम में ग्रुप डी का जो सैलरी आपको मिल रहा है रेलवे अभ्यर्थियों के लिए फ्रेंड्स वही के आसपास आपको यहाँ पर सैलरी मिलेगा। ठीक, अब कैटेगरी वाइज देख लेते हैं दोस्तों कितने पोस्ट एलोकेट किए गए हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं अनरिजर्व कैटेगरी की। सो 160 पोस्ट एलोकेट किए गए हैं अनरिजर्व के लिए। उसके बाद 16 पोस्ट एलोकेट किए गए हैं ईडब्ल्यूएस के लिए, जो आपका इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के अभ्यर्थी आते हैं। उसके बाद 90 पोस्ट फॉर ओबीसी और उसके बाद 58 पोस्ट यानी अंठावन पोस्ट एससी के लिए और 26 पोस्ट एलोकेट किए गए हैं एसटी कैंडिडेट्स के लिए। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर है इंजीनियरिंग के अभ्यर्थियों के लिए कि आप लोग अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, और बहुत ही अच्छा शानदार रॉयल जॉब आपका इसमें होता है। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि अदर बेनिफिट के तौर पे आपको क्या-क्या मिलेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है during deployment to the site selected candidate will be eligible for T A D A. So friends, आप कहीं भी आप यात्रा कीजिएगा तो उसका आपको बेनिफिट मिलेगा टी ए डी ए के तौर पे। And other benefit in addition to the above consolidated pay as per company rules. So friend, company rules के अनुसार अदर जो दूसरे भत्ता होता है वो भी आपको मिलेंगे। उसके बाद cashless medical benefit, so friends आपको मेडिकल बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद life insurance coverage while on election duty. So friend, election duty का जब आप जाइएगा, क्योंकि दोस्तों सरकार है तो जब भी इलेक्शन होता है तो आपको इलेक्शन ड्यूटी में भी मिल सकता है काम। तो फ्रेंड उस दौरान आपको इंश्योरेंस कवरेज मिलेगा। Will also be admissible as per guideline. So friend, जैसे गाइडलाइन है ECIL का, उस अनुसार आपको इंश्योरेंस का कवरेज भी मिलेगा।
अब दोस्तों बात करते हैं कॉन्ट्रैक्ट पीरियड का टाइम कितना रहेगा। सो फ्रेंड यहाँ देखिए the tenure of the contract would be nine month, however it may be extendable depending upon organisation requirement as well as performance of the candidate. So friends ये नाइन मंथ आप देख रहे हो, ये तो आपका कंपलसरी है कि नाइन मंथ का कम से कम तो होगा ही होगा। और उसके बाद दोस्तों कंपनी की माली हालत कैसी रहेगी या आपका परफॉर्मेंस कैसे रहेगा तो उस पर भी डिपेंड करता है। अगर आपका सब कुछ ठीक रहा तो दोस्तों इसको एक्सटेंड भी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड हम ज़्यादा उम्मीद करते हैं क्योंकि दोस्तों इस तरह की कंपनीज में आपको निकाला नहीं जाता है कि बहुत सारे ऐसे कंपनी सेल भेल गेल में जहाँ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे लोग सालों साल, दस साल, बीस साल काम कर रहे हैं, तो फ्रेंड बहुत ही कम चांस रहता है कि लोगों को निकाला जा सके। ठीक है, अब दोस्तों आगे बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर, तो यहाँ क्या लिखा हुआ देखिए यहाँ पर, a first class engineering degree in electronics and communication engineering, electrical electronic engineering, electronic and instrumental engineering, mechanical engineering, computer science engineering, information technology with minimum 60% marks in aggregate from any recognized institution and university. So friend ये सारे टोटल डिग्री आप देख रहे हो, विभिन्न प्रकार के डिग्री है इंजीनियरिंग के। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग अप्लाई, अगर आपके पास ये डिग्री है और मिनिमम 60% मार्क्स आपने एक स्कोर किया हुआ है तो फ्रेंड आप एलिजिबल हो, आप लोग अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों एक्सपीरियंस की। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, the candidate should have minimum one year post qualification industrial experience, out of which minimum three months shall be in sealing, distribution, polling, commissioning, repair and maintenance of EVM, VVPAT including FLC. So friends ये आपका मिनिमम आप देख सकते हो, मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। कहाँ पर तो इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस आपका हो सकता है, या फिर आपका वी वी पी ए टी में आपका जैसे वोटिंग अब होता है तो वहाँ पर एक्सपीरियंस आपका जो है। उसके बाद ईवीएम में अगर आप जानते हो, ईवीएम की जानकारी है जिसमें आप काम कर चुके हो, तो आपको अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो वो बहुत ही शानदार होगा। यहाँ पर आपको उसके बूस्टअप हो जाएगा आपको जॉब दिलाने में। ठीक है, और उसके बाद जो तीन मंथ का एक्सपीरियंस है वो आपको कहाँ होना चाहिए, तो ईवीएम में, वीवीपीएटी में और इंक्लूडिंग एफएलसी और पोलिंग, जहाँ पोलिंग होता है तो वहाँ पर आपका तीन महीने का अगर एक्सपीरियंस है तो आप एलिजिबल हो, आप आराम से इसको अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अब दोस्तों बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, eligible candidate will be issued provisional offer in order of merit based on the aggregate marks obtained in B BTech. Such candidate will be required to report for document verification and joining formality at various zone and headquarter as पर the option exercised only on successful completion of document verification final offer will be issued. So friends, यहाँ पर आपका बी बी टेक में जो आपने मार्क्स सिक्योर्ड किया है, जो आपका डिग्री में, सो फ्रेंड उसी के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पर किसी प्रकार का कोई एग्जाम आपको नहीं होगा। सो फ्रेंड ये डायरेक्ट recruitment है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं रिजर्वेशन और रिलैक्सेशन की। तो फ्रेंड यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है नंबर सात पॉइंट में, the reservation and relaxation for S C, S T, O B C, P W D, E W S will be as per government directive. Four percent of vacancy are reserve for P W D candidate. So friend यहाँ पर यहाँ बहुत अच्छी बात है कि पी डब्ल्यू जो दिव्यांग कैंडिडेट्स आते हैं तो उन लोगों को चार परसेंट सीट यहाँ पर एलोकेट किए गए हैं। तो फ्रेंड दिव्यांग है अगर आप और अगर अपने इंजीनियरिंग इस डिपार्टमेंट में कंप्लीट किया है तो आप लोग के लिए बहुत अच्छा अवसर है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आप लोग जरूर से जरूर अप्लाई कीजिएगा इसका। अब दोस्तों बात करते हैं रिलैक्सेशन की। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए, the first class is relax to second class with fifty percent marks in aggregate for S C S T candidate. So friend जो S C S T candidate आते हैं उन लोगों के लिए यहाँ पर दस परसेंट का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। और यहाँ पर आप सेकेंड डिवीजन में भी अगर आपने डिग्री कंप्लीट किया है, मिनिमम फिफ्टी पाँच परसेंट आपके पास है, तब भी आप एलिजिबल हो अगर आप S T S T candidate हो तब, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों आयु सीमा की। जो फ्रेंड अपर एज लिमिट आप देख रहे हो तो वो आपका तीस साल होना चाहिए और उसके बाद रिलैक्सेशन जो गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार जो मिलता है रिलैक्सेशन, तो उस अनुसार आपको रिलैक्सेशन मिलेगा एज में। तो फ्रेंड उसका डिटेल के लिए आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इस नोटिफिकेशन का। अब अगला पॉइंट में चलते हैं दोस्तों, तो जोन वाइज वैकेंसीज को देख लेते हैं। तो सबसे पहले आता है आपका हैदराबाद जोन। तो फ्रेंड यहाँ पर टोटल दो सौ सीट दिए गए हैं। उसके बाद अगला आता है आपका न्यू दिल्ली जोन, तो यहाँ पर टोटल चालीस सीट है। उसके बाद बेंगलुरु जोन में दोस्तों आपका पचास सीट है। आपको अगर कैटेगरी वाइज देखना है तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हो वीडियो को स्टॉप करके। तो आ गया दोस्तों आपका आता है मुंबई। तो मुंबई जोन में दोस्तों दोस्तों टोटल चालीस सीट है और उसके बाद कोलकाता में जोन में दोस्तों टोटल बीस सीट है। तो टोटल दोस्तों इस तरह से साढ़े तीन सौ सीट है इस। तो दोस्तों आप बात करते हैं कैसे इसको अप्लाई करना है। तो फ्रेंड यहाँ देखिए, only online registered application will be accepted. So friend ECIL के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा अप्लाई करने का, तो वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। Candidate who have worked in ECIL on contract have to mandatory provide their code number correctly while submitting online application without which their candidate will not be considered. अगर आप ECIL में कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पहले से काम करते हो तभी अप्लाई आप कर सकते हो, लेकिन आपको अपना कोड नंबर मेंशन करना होगा ऑनलाइन फॉर्म भरते समय।
अब फ्रेंड्स बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो फ्रेंड्स आपका फॉर्म भरना स्टार्ट ऑलरेडी हो चुका है 19 अगस्त से और लास्ट डेट है आपका 30 अगस्त। यहाँ देख लीजिए टाइमिंग भी दिया है, दो बजे दोपहर तक आपके पास समय है। और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका कब होगा तो यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, the date and time will be hosted on ECIL website as when decided. So friend यहाँ पे ये मेंशन कर दिया गया है कि जैसे ही ECIL डिसाइड करेगा तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसकी जानकारी आपको आपको ECIL के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी। और दोस्तों सबसे लास्ट पॉइंट थर्टीन में देखिए क्या लिखा हुआ है, तो please note corrigendum extension etcetera if any shall be published only on our website W W W dot E C I L dot C O dot in और उसके बाद करियर सेक्शन में जाना है तो वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों ये 19 तारीख का नोटिफिकेशन ECIL ने डाला अपनी वेबसाइट में। सो फ्रेंड्स ये रहा कंप्लीट वीडियो इस Recruitment का। अगर आपने बी बी टेक किया है, 60% आपके पास है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अच्छी खासी नौकरी होती है ECIL में और आपको बेहतर से बेहतर लाइफ यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो हम उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और महत्वपूर्ण लगा होगा। अगर लगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और आप हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से जरूर दबा लीजिएगा। और दोस्तों हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।